नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। कई बार घर में खिचड़ी बनाते हैं और वह बच जाती है और ठंडी खिचड़ी को खाने का मन भी नहीं होता। ऐसे में खिचड़ी में कुछ ट्विस्ट डाल दें तो यह सभी की फेवरेट बन जाती है। इसीलिए आज हम छाछ वाली मसालेदार खिचड़ी बनाएंगे और इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, सिर्फ 2 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। चलिए बना लेते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
ये मैंने एक बोल खिचड़ी ले ली है जिसे मैंने रात को डिनर में बनाया था। ठंडी हो जाने के कारण ये काफ़ी गाढ़ी हो गई है। मैंने इस खिचड़ी को सब्जियों के साथ बनाया है। आपके पास मसाले वाली खिचड़ी, प्लेन खिचड़ी, सब्जी वाली खिचड़ी, जो भी खिचड़ी आपके पास है उसी से बना लें, लेकिन बनाते समय टेस्ट के अनुसार ही मसाले डालें। इसके लिए एक पैन में 1 चम्मच घी या ऑयल डाल दें और उसे गर्म कर लें। खिचड़ी में पहले से ही घी डला हुआ है, इसलिए 1 चम्मच घी का ही यूज़ किया है। इसमें 1 छोटा चम्मच जीरा और 1 पिंच हींग का डाल दें और उसे चटकने दें। इसे कुछ सेकंड्स के लिए सेक लें। जब जीरा चटकने लगे तो एक हरी मिर्च बारीक काटकर और एक छोटा प्याज डाल दें। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ लाइट ब्राउन कलर होने तक ही सेकना है। इसे लगातार चलाते हुए ही सेक लेंगे। प्याज भी सीख गया है। आप चाहें तो इस स्टेज पर कुछ बॉइल्ड सब्जियां भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरी खिचड़ी में सब्जियां पहले से ही डली हुई हैं। इसमें चौथाई चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर और इतनी ही लाल मिर्च पाउडर डाल देनी है। खिचड़ी में मसाले पहले से डले हुए हैं, इसलिए मसाले उसके अनुसार ही डालें। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। एक बार और मिक्स कर दें और गैस को ऑफ कर दें। अब इसमें बची हुई खिचड़ी को डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। अभी गैस की फ्लेम को ऑफ ही रखना है और खिचड़ी को प्याज के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इससे पैन थोड़ा ठंडा हो जाएगा। यह मैंने एक कटोरी दही को बीट कर लिया है और इसकी गाढ़ी छाछ बना ली है। यह 200 ml गाढ़ी छाछ है। छाछ को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, नहीं तो यह फट जाएगा। इसीलिए हमने गैस की फ्लेम को ऑफ भी कर दिया था, जिससे कि दही फटे नहीं। देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स भी हो गया है। अब इसमें एक कटोरी पानी भी डाल देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। आपकी खिचड़ी यदि अभी भी थिक है तो इसमें थोड़ा पानी और डाल दें और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें। अब इस स्टेज पर गैस को ऑन कर देंगे और लगातार चलाते हुए बॉईल आने देंगे। खिचड़ी पहले से ही पकी हुई है, इसीलिए हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। बस 1 मिनट के बाद ही गैस को ऑफ कर देंगे।
इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए चौथाई चम्मच गरम मसाला और कुछ धनिए की पत्तियां डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे एक बार और मिक्स कर दें। लीजिए तैयार है। इसे बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा और गर्मा गर्म सर्व करें। इसे धनिया पत्ती से गार्निश करें। चाहे तो इसमें 1 चम्मच देसी घी भी डाल दें। पापड़ के साथ खाएं या इसे ऐसे ही खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, झटपट बनकर तैयार हो जाती है। खिचड़ी की कंसिस्टेंसी और मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लें। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और इनोवेटिव रेसिपीज़ के साथ।